गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा, हमने अपने लास्ट वाले लेक्चर में इलेक्ट्रोफोरेसिस की स्टडी की थी, है ना? तो इलेक्ट्रोफोरेसिस में हमने क्या देखा था कि colloidal particles oppositely charge electrode की साइड मूव कर रहे थे। तो मैं एक बात बताऊँगा कि जब आपका कोई पार्टिकल, किसी पार्टिकल को बेटा फोर्स किया जाता है किसी रेस्टिंग लिक्विड में मूव करने के लिए, तो वहाँ पे एक पोटेंशियल डिफरेंस अराइज होता है, है ना? वहाँ पे क्या अराइज होता है बेटा? एक पोटेंशियल डिफरेंस अराइज होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं सेडिमेंटेशन पोटेंशियल, है ना? सेडिमेंटेशन पोटेंशियल बोलते हैं। और we can say कि जो आपने इलेक्ट्रोफोरेसिस पढ़ा है बेटा, उसका रिवर्स क्या होता है? सेडिमेंटेशन पोटेंशियल। और ये जो सेडिमेंटेशन पोटेंशियल एक्सप्लेन किया था वो डोर्न ने एक्सप्लेन किया था। डोर्न यहाँ पे साइंटिस्ट का नाम था बेटा, किसने एक्सप्लेन किया था? डोर्न ने एक्सप्लेन किया था। इसलिए रिवर्स ऑफ द इलेक्ट्रोफोरेसिस को हम लोग डोर्न इफेक्ट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? डोर्न इफेक्ट भी बोलते हैं या सेडिमेंटेशन पोटेंशियल भी बोलते हैं। अगर दिमाग में ये आता है सर ये अराइज कहाँ से हुआ, तो आप हमेशा एक बात ध्यान रखना बेटा कि जब किसी एक रेस्टिंग लिक्विड में, अ, फोर्स किया जाता है किसी पार्टिकल को मूव करने के लिए, तो वहां पे जो पोटेंशियल अराइज होता है उसी को क्या बोलते हैं? सेडिमेंटेशन पोटेंशियल बोलते हैं बेटा, है ना। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए व्हाट इज डोर्न इफेक्ट, तो it is the reverse of electrophoresis. अब बेटा आगे बढ़ते हैं, अपना नेक्स्ट टाइप, नेक्स्ट, अ, टॉपिक है इलेक्ट्रो-ऑस्मोसिस, है ना। ऑस्मोसिस के बारे में जनरली आपने सुना ही हुआ है कि ऑस्मोसिस होती क्या है, है ना। आपका ये फ्लो होता है किसी एक, अ, पर्टिकुलर लिक्विड का या पर्टिकुलर सब्सटेंस का फ्रॉम सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन या थ्रो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन में से जो फ्लो होता है एक स्टेबल लिक्विड का, वही क्या होता है बेटा आपका ऑस्मोसिस होता है, जो कि हमने अच्छे से चैप्टर नंबर सो, अ, एक में या वी कैन से सॉल्यूशन में पढ़ा था। अब देखो इलेक्ट्रो-ऑस्मोसिस क्या है यहाँ पे, on placing a colloidal solution under the influence of an electric field. अब अगर जैसे मैंने आपको बताया था डायलिसिस जब समझाया था, तो डायलिसिस और इलेक्ट्रोडायलिसिस में क्या डिफरेंस था बेटा? डायलिसिस ऑर्डिनरी प्रोसेस था, स्लो प्रोसेस था, है ना, ऑर्डिनरी डायलिसिस जो होता है। और लेकिन जैसे ही मैंने वहां पे उसको इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड किया तो वही प्रोसेस क्या हो गया आपका, फास्ट हो गया, और उसी को हमने क्या बोल दिया, इलेक्ट्रोडायलिसिस बोल दिया। तो ऑस्मोसिस को, जो ऑस्मोसिस प्रोसीड होगा उसको हमें क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड करना है, ताकि प्रोसेस थोड़ा सा फास्ट हो जाए, अपोजिटली चार्ज पार्टिकल्स को अपनी साइड जल्दी से अट्रैक्ट करना स्टार्ट कर दे, वही आपकी क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस हो जाएगी। एक बार डिटेल में देख लेते हैं ये क्या कह रहा है। On placing a colloidal solution under the influence of an electric field, बात वही है, the particles of the dispersion medium which are also electrically charged. ये कह रहा है जो डिस्पर्जन मीडियम के जो पार्टिकल्स होंगे move towards oppositely charge electrodes, वो अपोजिटली चार्ज इलेक्ट्रोड्स की साइड क्या करना स्टार्ट कर देते हैं बेटा, मूव करना स्टार्ट कर देते हैं, provided the colloidal particles which are not allowed to move. और यहाँ पे ये कह रहा है कि जो कोलाइडियल पार्टिकल्स होंगे वो मूव नहीं करेंगे। मैंने यहाँ पे लिखा है this phenomena is called electro osmosis. इसी फिनोमिना को क्या बोलते हैं बेटा? Electro-osmosis बोलते हैं। जो सेटअप है electro-osmosis कराने के लिए वो यहाँ पे दिखाया हुआ है। देखो मेरे पास यहाँ पे जो दो मेम्ब्रेन है, these are the semi permeable membranes. ये मेरे पास इलेक्ट्रोड है बेटा दो, this is positive electrode, this is negative electrode. ये मेरे पास यहाँ पे वाटर है, ये भी इधर वाटर है, है ना। इधर मैंने क्या डाल रखा है, कोलाइडल सोल डाल रखा है। अब अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन ये आता है कि सर हम लोगों ने यहाँ पे जो मूवमेंट कराई वो डिस्पर्जन मीडियम के पार्टिकल्स की कराई, हमने कोलाइडल सोल के पार्टिकल्स की क्यों नहीं कराई? तो बेटा आपको एक बात बता दूँ, यहाँ पे जो ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है इसके जो पोर्स का साइज है वो इतना नहीं है कि इसमें से कोलाइडल पार्टिकल्स मूव कर सके। जैसे मैंने आपको डायलिसिस में बताया था, जो आपने एक सेलोफेन बैग लिया था उसमें से कौन मूव कर रहा था, किसका वो हो रहा था, मूवमेंट हो रहा था बेटा, इलेक्ट्रोलाइट का मूवमेंट हो रहा था, है ना। कोलाइडल सोल अंदर ही रह जा रहा था बैग के, क्योंकि पार्टिकल्स का साइज क्या था, छोटा था, सॉरी कोलाइडल पार्टिकल्स का साइज बड़ा था और जो बैग के पोर्स थे उनका साइज क्या था, छोटा था, तो वो मूव नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ पे भी बेटा आपका क्या मूव करेगा, जो डिस्पर्जन मीडियम है उसके पार्टिकल्स मूव करेंगे, ये कोलाइडल सोल के पार्टिकल्स मूव नहीं करेंगे। अब दूसरी बात, यहाँ पे जो ये वाटर है इसको मैं बार-बार रिमूव करता रहूँगा, उसकी वजह आपको पता ही है, क्योंकि अगर यहाँ पे कंसंट्रेशन इलेक्ट्रोलाइट्स की ज्यादा होगी सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के इस साइड बेटा, तो ये रिवर्स प्रोसेस हो सकता है। तो रिवर्स प्रोसेस ना हो इसके लिए हम वाटर को धीरे-धीरे क्या करते रहेंगे, चेंज करते रहेंगे, है ना। तो this is the total setup या this is the setup of electro osmosis बेटा। यहाँ पे, और यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड मैंने प्रोवाइड किया है इसका क्या काम रहेगा बेटा, ये डिस्पर्जन मीडियम के अपोजिटली चार्ज पार्टिकल्स को फटाफट अपनी साइड खींचेगा। आप देखो सीधी सी बात है, एक तो पार्टिकल को वैसे मूव कराना हो नॉर्मली, एक उसको अगर मैं अपोजिट चार्ज का दूसरा, अ, कोई इलेक्ट्रोड प्रोवाइड कर दूँ वो अपनी साइड खींचे, तो स्पीडली प्रोसेस कौन सी होगी बेटा, जब मैं इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड कर दूँगा। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का फंक्शन आपको क्लियर हुआ होगा, कोलाइडल सोल के पार्टिकल्स मूव क्यों नहीं करते हैं ये भी क्लियर हुआ होगा, वाटर को बार-बार चेंज क्यों करते हैं ये भी क्लियर हुआ होगा। तो ये था बेटा electro-osmosis, ध्यान रखना है आपको। अब ये कह रहा है कि <clears throat> the existence of electro-osmosis has suggested that when liquid forced through a porous material, जब लिक्विड को फोर्स किया जाता है थ्रू ए पोरस मटेरियल और we can say through a capillary tube, a potential difference is set up between the two sides, है ना। तो ये भी कह रहा है क्या सेटअप हो जाएगा, एक पोटेंशियल डिफरेंस सेटअप हो जाएगा बिटवीन the two sides, इन दोनों साइड्स के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस सेटअप होगा बेटा, उसी को हम क्या बोलते हैं, स्ट्रीमिंग पोटेंशियल बोलते हैं। ध्यान देने की बात है। इसने क्या कहा, when a liquid is forced through a porous material. Porous material क्या है मेरे पास यहाँ पे? सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है। When a liquid is forced through a porous material, a potential difference is set up between the two sides that is known as streaming potential. उसी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? स्ट्रीमिंग पोटेंशियल बोलते हैं। तो फिलहाल आपको जो नाम क्लियर होने चाहिए वो होने चाहिए सेडिमेंटेशन पोटेंशियल और we can say Dorn effect क्या होता है, जो कि इलेक्ट्रोफोरेसिस का रिवर्स था बेटा। electro-osmosis क्या होती है और स्ट्रीमिंग पोटेंशियल क्या होता है, है ना बेटा। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं बेटा। coagulation क्या होती है, flocculation क्या होती है या फिर प्रेसिपिटेशन क्या होती है। तीनों आपको आपके बुक वगैरह में एक से ही नाम दिखाई देंगे, लेकिन इनके बीच में डिफरेंस भी है बेटा, उसको डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल आपको ये क्लियर होना चाहिए जो अभी पढ़ा है। आगे बढ़ते हैं बेटा, coagulation, flocculation या प्रेसिपिटेशन क्या होता है। अगर चर्चा बेटा प्रेसिपिटेशन की करें तो आपको पता ही है प्रेसिपिटेशन क्या होता है, जो इनसॉल्युबल सब्सटेंस बन जाता है आपके सॉल्यूशन के अंदर, है ना, वही क्या आपका प्रेसिपिटेशन होता है। मींस एग्रीगेशन ऑफ पार्टिकल्स जो होता है, छोटे छोटे पार्टिकल्स का जो एग्रीगेशन होता है और जो एक बड़ा पार्टिकल बना लेते हैं जो कि इनसॉल्युबल होगा, उसी को क्या बोलते हैं हम, प्रेसिपिटेट बोलते हैं। अब तक हमने इलेवन तक तो यही पढ़ा है। अब इसमें देखते हैं क्या कह रहा है। Coagulation is the process of aggregating together the colloidal particles so as to change them into large size particles which ultimately settle as precipitate. देखो, सबसे पहले आप प्रेसिपिटेट और coagulation में डिफरेंस समझिए। प्रेसिपिटेशन तो क्या होता है, मैंने क्या कहा, simply aggregation of the micromolecules, है ना, उन्हीं को क्या बोलते हैं हम लोग, प्रेसिपिटेशन बोलते हैं। लेकिन जब कोलाइडियल सोल्स का प्रेसिपिटेशन किया जाता है, ध्यान देना, कोलाइडियल सोल्स को जब हम लोग प्रेसिपिटेट करते हैं बेटा, उसी को हम बोलते हैं coagulation, है ना। जैसे ब्लड होता है हमारा बॉडी के अंदर, जो ब्लड है बेटा, कहीं पे कटवट लग जाए तो विटामिन के वगैरह का यूज करके हम लोग ब्लड क्लोटिंग करा देते हैं, है ना। डॉक्टर वगैरह जो ब्लड को रोकने के लिए, ब्लड फ्लो को रोकने के लिए जो ब्लड क्लोटिंग कराते हैं, वहाँ पे बेटा विटामिन के यूज होता है। तो ब्लड क्लोटिंग जो कराते हैं उसमें क्या होता है, ब्लड आपका एक मतलब बोलते हैं सिंपली कि खून जम जाता है, है ना, ताकि वो अंदर से बाकी खून को बाहर नहीं निकलने देता है। तो यहाँ पे ध्यान देने की चीज क्या है, मैं इस चीज का जिक्र क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ब्लड मेरे पास यहाँ पे कोलाइडियल सॉल्यूशन है, उसको मैंने क्या कर दिया, प्रेसिपिटेट कर दिया। तो इसी प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, coagulation बोलेंगे। ध्यान देना, coagulation क्या है, it is the precipitation of colloidal sols, simply, है ना। Coagulation is generally brought about by adding of an electrolyte. अब ये कह रहे हैं कि अपने आप तो होता नहीं है, इसको हम जनरली क्या करते हैं, कोई छोटा सा इलेक्ट्रोलाइट ऐड करके बेटा प्रोसीड कराते हैं। By addition of the electrolyte. When an electrolyte is added, जब एक इलेक्ट्रोलाइट को ऐड किया जाता है टू ए कोलाइडियल सॉल्यूशन, एक कोलाइडियल सॉल्यूशन में the particles of the sol take up the ions which are oppositely charged and thus get neutralised. अब ये कह रहा है कि अगर मैंने किसी बेटा कोलाइडियल सोल में इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर दिया, क्या कराने के लिए, coagulation कराने के लिए, तो वहाँ पे ये कह रहा है कि जो आपके इलेक्ट्रोलाइट है, इसका मतलब पॉजिटिव नेगेटिव दोनों चार्जेस होंगे वहाँ पे। तो ये कह रहा है कि बेटा आपका The particles of the sol take up the ions which are oppositely charged. जो सोल्स के पार्टिकल होंगे, मतलब कोलाइडल सोल्स के जो पार्टिकल होंगे, वो कौन से आयन को अपनी साइड खींचेंगे बेटा? जो अपोजिटली चार्ज होंगे। अब अपोजिटली चार्ज आयंस को अगर अपनी साइड खींचेंगे तो ऑब्वियस सी बात है थोड़े टाइम के बाद वो क्या हो जाएँगे, सारे न्यूट्रल हो जाएँगे। तो इसने क्या कहा यहाँ पे, which are oppositely charge and thus get neutralised. अब यहाँ देखते हैं, ये कह रहा है कि the ions responsible for the neutralisation, वो आयंस जो न्यूट्रलाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं of charge on the colloidal particle is called coagulating ion और फ्लोकुलेटिंग आयन। ध्यान देना एक बार, ये कह रहा है, इसने क्या कहा कि coagulation, मैं एक बार जनरली आपको दो लाइनों में फिर समझाता हूँ coagulation होती क्या है। It is the precipitation of colloidal salts generally, है ना। अब इसने कहा coagulation अगर मुझे प्रोसीड करानी है तो मुझे थोड़ा बहुत इलेक्ट्रोलाइट डालना पड़ता है और स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट की रिक्वायरमेंट होती है बेटा, ज्यादा की नहीं है यहाँ पे। अब ये कह रहा है कि अगर इलेक्ट्रोलाइट में डालूँगा तो इलेक्ट्रोलाइट जो, अ, सॉल्यूशन में डालने के बाद कोलाइडियल सोल के पार्टिकल के ऊपर जो भी चार्ज होगा, ध्यान देना एक बार, कोलाइडियल सोल के पार्टिकल के ऊपर जो भी चार्ज होगा, सपोज मैं पॉजिटिव अज्यूम कर लेता हूं बेटा, तो वो इलेक्ट्रोलाइट में से किस टाइप के आयंस को अपनी साइड खींचेगा, नेगेटिव आयंस को अपनी साइड खींचेगा। अब नेगेटिव आयंस जब कोलाइडियल सोल के पार्टिकल के पास जाएँगे तो वो क्या हो जाएँगे बेटा, न्यूट्रल हो जाएँगे। अब ये कह रहा है कि वो आयंस जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कोलाइडियल सोल के पार्टिकल को न्यूट्रल करने के लिए, उसी को हम लोग बोलते हैं कोएगुलेटिंग आयन और फ्लोकुलेटिंग आयन। ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है बेटा, बोर्ड में एक एक नंबर में खूब पूछी गई है, इनको ध्यान रखना है आपको। अब ये कह रहा है बेटा, when a small amount of electrolyte is added, जब एक इलेक्ट्रोलाइट की छोटी सी अमाउंट डाली जाती है, that is when the concentration of electrolyte added, added is low, जब कंसंट्रेशन जो होती है इलेक्ट्रोलाइट की वो क्या हुआ हमारे पास यहाँ पे, when concentration of the electrolyte added is low, the process is called flocculation. उसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं बेटा, flocculation बोलते हैं। बट मैं आपको यहाँ पे एक बात कहूँगा, फिलहाल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि सर flocculation coagulation में डिफरेंस क्या है, वो मैं आपको अच्छे से क्लियर करूँगा अभी के लेक्चर में बेटा। तो आप फिलहाल इतना ध्यान रखें coagulation क्या होती है और जनरली प्रेसिपिटेशन किसको बोलते हैं बेटा। प्रेसिपिटेशन जनरली हम किसी एक सॉल्यूशन को, आ, क्या कर रहे हो, एग्रीगेट करा रहे हो पार्टिकल्स को, वही प्रेसिपिटेशन है। लेकिन जो सॉल्यूशन है अगर वो मेरा कोलाइडियल सॉल्यूशन है तो प्रेसिपिटेशन ही क्या होगा, coagulation कहलाएगा, है ना। ध्यान देने की बात है ये। फिर कोएगुलेटिंग आयंस क्या होते हैं ये क्लियर होना चाहिए बेटा, क्या होते हैं कोएगुलेटिंग आयंस आपके, जो आपके रिस्पॉन्सिबल होते हैं कोलाइडियल सोल्स को न्यूट्रल करने के लिए। अब एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टर्म और है, that is coagulation value. Coagulation value पे फोकस करते हैं बच्चे। The minimum amount of an electrolyte, the minimum amount of an electrolyte in millimoles that must be added to 1 liter of a colloidal solution so as to bring about complete coagulation. ये कह रहा है कि जो मिनिमम अमाउंट होती है इलेक्ट्रोलाइट की, जो हम 1 लीटर सॉल्यूशन में, कोलाइडियल सॉल्यूशन में डालते हैं बेटा, क्या करने के लिए, कंप्लीट coagulation करने के लिए, उसी को बोलते हैं coagulation वैल्यू। उसी को क्या बोलते हैं बेटा, coagulation वैल्यू बोलते हैं। अब मेरे पास यहाँ पे एक नया वर्ड और है बेटा, that is coagulating power.
कोएगुलेटिंग पावर और coagulation वैल्यू में मुझे रिलेशन पुट करना है बेटा। अब देखो, अगर मुझे coagulation वैल्यू क्या होती है कि आपने किसी एक सोलाइडल कोलाइडल सोल को बेटा कोएगुलेट करना है, कोलाइडल सोल को क्या करना है, कोएगुलेट करना है। उसको कोएगुलेट करने के लिए मतलब उसको प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट बनाने के लिए मुझे कितना इलेक्ट्रोलाइट चाहिए। अब मैं कह रहा हूं बिल्कुल जरा सा इलेक्ट्रोलाइट चाहिए, एक बूंद इलेक्ट्रोलाइट चाहिए। तो एक बूंद इलेक्ट्रोलाइट चाहिए और वो कंप्लीट आपके एक लीटर कोलाइडियल सोल को प्रेसिपिटेट कर रहा है। इसका मतलब क्या है, उस इलेक्ट्रोलाइट की प्रेसिपिटेट करने की जो पावर है या we can say coagulate करने की जो पावर है वो क्या है, बहुत तगड़ी है। पावर बहुत तगड़ी है उसकी, तभी तो मुझे उसके अमाउंट कम चाहिए, है ना। सोचने की बात है। अगर मान लो मैं कह दूं कि मुझे लड़ाई करानी है कुछ दो ग्रुप में, अब एक ग्रुप में पचास आदमी है, दूसरे ग्रुप में टोटल पांच आदमी लेके आए हम पचास आदमियों से लड़वाने के लिए, तो और मैं कह रहा हूं कि जो मुकाबला है वो भी बराबरी का हुआ, तो इसका मतलब क्या है कि मैंने अगर उधर नंबर ऑफ पर्सन से ग्रुप में कम किया है, पचास से पांच किया है, तो इसका मतलब उनकी जो फाइटिंग पावर है उन बंदों की वो क्या है, बहुत ज्यादा है। तभी तो आपका पचास के कंपैरिजन में मैंने पांच लिए वहां पे, है ना। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि अगर इलेक्ट्रोलाइट बहुत कम डाला गया है और आपका एक लीटर कोलाइडियल सोल प्रेसिपिटेट हो रहा है, कोएगुलेट हो रहा है, इसका मतलब उस इलेक्ट्रोलाइट की जो कोएगुलेटिंग पावर है वो बहुत ही ज्यादा है। इसका मतलब बेटा जो coagulation वैल्यू है और आपका जो कोएगुलेटिंग पावर है उन दोनों के बीच में क्या रिलेशनशिप पुट हुआ, coagulation वैल्यू अगर ज्यादा है तो इसका मतलब कोएगुलेटिंग पावर कम है। Coagulation वैल्यू ज्यादा होने का मतलब क्या है बेटा, इलेक्ट्रोलाइट ज्यादा चाहिए, इलेक्ट्रोलाइट ज्यादा चाहिए मतलब पावर क्या है उन इलेक्ट्रोलाइट्स की कोएगुलेट करने की कम है बेटा। तो ये इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है, ध्यान रखना है। थ्योरेटिकल क्वेश्चंस में कंपटीशन में बहुत पूछी जाती है। Smaller is the coagulating value of an electrolyte, greater is the coagulating power. Smaller अगर coagulating वैल्यू होगी तो बेटा coagulating पावर क्या होगी, ग्रेटर होगी। आगे बढ़ते हैं बेटा। अब मैं आपको जो डिफरेंस या जो कंफ्यूजन है थोड़ा बहुत coagulation और flocculation में वो क्लियर करता हूं। बुक में आपको दोनों एक जैसे दिखाई देंगे, मैं फिर से कह रहा हूं, बट यहां पे जो इनका मेन और मेजर डिफरेंस है वो क्लियर कर दे रहा हूं बेटा। Coagulation जो होती है ना, it is a chemical process. सबसे बड़ा डिफरेंस है, coagulation एक केमिकल प्रोसेस होती है, लेकिन बेटा flocculation एक फिजिकल प्रोसेस होती है। देखना ट्वेल्थ लेवल पे जनरली बोल दिया जाता है coagulation flocculation एक ही बात है, है ना, बट मैं आपको डिफरेंस क्लियर कर दे रहा हूं। Coagulation एक केमिकल प्रोसेस है, flocculation एक फिजिकल प्रोसेस है। ये फिजिकल प्रोसेस क्यों है वो भी मैं क्लियर करूंगा। तो coagulation पहली बात, पहला पॉइंट क्या हुआ, coagulation is a chemical process, flocculation is a physical process. The coagulant is often a salt. Coagulation कराने के लिए जो मैं कोएगुलेंट यूज करता हूं वो क्या होता है बेटा, often a salt and breaks down to release charge. ये कह रहा है कि जो कोएगुलेंट होते हैं वो आपके जनरली सॉल्ट्स होते हैं बेटा, और जो चार्ज को रिलीज करने के लिए ब्रेकडाउन कर लेते हैं, खुद को, खुद का ब्रेकडाउन कर लेते हैं, खुद को तोड़ लेते हैं। साल्ट है तो ऑब्वियस सी बात है, जब टूटेगा तो आयंस में टूटेगा, चार्ज तो रिलीज होगा ही, है ना।
लेकिन फ्लोकुलेंट क्या होते हैं बेटा? The flocculant is often a polymer. Flocculant polymers होते हैं, कोएगुलेंट सॉल्ट्स होते हैं। बहुत तगड़ा डिफरेंस है, है ना। Flocculant is often a polymer which induces the settling of the particles and eventually grows into large flake. Large flake मतलब एक तरह से टुकड़े, फ्लेक मतलब टुकड़े ही होता है बेटा। तो ये कह रहा है कि the flocculant is often a polymer which induces the settling of particles and eventually grows into large flake. काम दोनों का वही है, इस बात में ज्यादा कंफ्यूजन मत क्रिएट करना दिमाग में, काम दोनों का वही है, प्रेसिपिटेशन ही मुझे कराना। दोनों प्रोसेसेस का बेटा यहाँ पे <clears throat> काम एक तरह से देखा जाए तो सेम ही है ट्वेल्थ लेवल पे, बट आपको ध्यान क्या रखना है कि जो कोएगुलेंट होता है हमारे पास वो क्या होता है, लगभग साल्ट होते हैं, फ्लोकुलेंट जो होते हैं वो क्या होते हैं बेटा, पॉलीमर्स होते हैं। एंड coagulation में एक पॉइंट और, there is no need for techniques like mixing. जो आपका coagulation कराने के लिए मुझे मिक्सिंग जैसी टेक्निक्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है बेटा, लेकिन flocculation कराने के लिए मुझे मिक्सिंग जैसी टेक्निक्स की रिक्वायरमेंट है और इसीलिए हम इसको एक फिजिकल प्रोसेस में काउंट करते हैं। तो बेटा ये दोनों में जनरली तीन मेन डिफरेंस होते हैं, बट मैं फिर रिपीट कर दे रहा हूं, ट्वेल्थ लेवल पे दोनों को एक जैसा सा ही पढ़ा जाता है। बट अब अभी आपको जो फिलहाल आज का लेक्चर हुआ है उसमें क्या-क्या ध्यान रखना है, दोनों में डिफरेंस ध्यान रखना है, coagulation वैल्यू ध्यान रखना है, flocculation वैल्यू ध्यान रखना है बेटा, और कोएगुलेटिंग आयंस क्या होते हैं, फ्लोकुलेटिंग आयंस क्या होते हैं, उस चीज को ध्यान में रखना है, coagulation होती क्या है, प्रेसिपिटेशन क्या होती है वो ध्यान में रखनी है, electro-osmosis क्या होती है, स्ट्रीमिंग पोटेंशियल क्या होता है, Dorn इफेक्ट क्या होता है, या सेडिमेंटेशन पोटेंशियल क्या होता है, इन सबको आपको अच्छे से करना है बेटा, है ना। Thank you.